दोस्तों, रेल मंत्रालय ट्रेन से सफर करने जा रही जनता की हर छोटी बड़ी परेशानियों का समाधान समय पर निकाल देता है। रेलवे में ऐसे काम काफ़ी तेज गति से किए जा रहे हैं। कुछ लोगों की मांग थी कि देश की semi high speed train Vande Bharat express में सफ़र के दौरान अगर किसी को नींद आए तो वो काफ़ी परेशान हो जाता है, जिसके कारण वह सफ़र में थकान महसूस करता है। क्योंकि इस ट्रेन में सिर्फ चेयर कार वाले डिब्बे हैं, स्लीपर के नहीं। इस ट्रेन में अभी तक जनता को बैठकर यात्रा करनी पड़ती है, लेकिन अब आप जल्द ही सोकर भी सफ़र का आनंद ले सकेंगे। लगाए जाएंगे स्लीपर कोच। रेलवे बोर्ड सूत्रों के अनुसार रेल मंत्रालय इस ट्रेन के लिए स्लीपर कोच की व्यवस्था करने जा रहा है। इसके लिए ट्रेन का स्लीपर रैक तैयार करने के ऑर्डर जारी होने वाले हैं। जब ये रैक बनकर आएंगे तब इनको ट्रेन में जोड़ दिया जाएगा, जिसके बाद आप इसमें लेटकर और आराम से सोकर भी यात्रा कर सकेंगे। आपको बता दें कि वंदे भारत ट्रेन या ट्रेन 18 के लिए अब तक 300 नए रैक के ऑर्डर दिए जा चुके हैं, जिस पर तेजी से काम चल रहा है। आपको बता दें कि वंदे भारत ट्रेन या ट्रेन 18 के लिए अब तक 300 नए रैक के ऑर्डर दिए जा चुके हैं, जिस पर तेजी से काम चल रहा है। बताया जा रहा है कि इसमें 200 रैक चेयर कार और 100 रैक स्लीपर कोच वाले बनाए जा रहे हैं। इस ट्रेन में 16 डिब्बे होते हैं। इस ट्रेन में अलग से कोई इंजन नहीं लगाना होता, क्योंकि यह रैक सेल्फ प्रोपेल्ड है। आपको बता दें कि वंदे भारत ट्रेन अधिकतम 180 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से रेलवे ट्रैक पर दौड़ती है। रेल मंत्रालय ने इसे अधिकतम 160 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चलाने की अनुमति दी है। रेलवे सूत्रों के अनुसार नए तरह के वंदे भारत के हर ट्रेन या रैक की कीमत लगभग 113 करोड़ रुपए के करीब हो सकती है। सूत्रों के अनुसार वंदे भारत के नए ट्रेन के निर्माण के लिए नवंबर महीना काफ़ी खास रहने वाला है। इसमें 200 Vande Bharat chair car rack का कॉन्ट्रैक्ट 15 नवंबर को अवार्ड किया जाएगा। साथ ही स्लीपर वेरिएंट के 100 रैक के लिए दो कॉन्ट्रैक्ट अवार्ड हो सकते हैं। इसमें एक कॉन्ट्रैक्ट 22 और दूसरा 29 नवंबर को होगा। किन कंपनियों को मिलेगा ऑर्डर? रेलवे सूत्रों के अनुसार वंदे भारत ट्रेन सेट का मैन्युफैक्चरिंग ऑर्डर कुल सात मैन्युफैक्चरर्स के बीच बांटा जा सकता है। इनमें जो कंपनियां शामिल हैं वे मैन्युफैक्चरर्स प्री क्वालिफाइड है। इसके नाम Alstom, Siemens, Titagarh Wagons, Crompton and Greaves, Medha Servo Drives और भारत हेवी इलेक्ट्रिक लिमिटेड है। बता दें कि इनमें से भेल एकमात्र ऐसी कंपनी है जो कि सरकारी है।
आपको बता दें कि ऐसा पहली बार है जब पूरी ट्रेन ही बाहर से बनवाई जा रही है। भारतीय रेल पहले भी बाहर के मैन्युफैक्चरर से ट्रेन के डिब्बे, माल डिब्बे और इंजन तक बनवा चुका है। इन कंपनियों को Vande Bharat Train की तकनीक का ब्लूप्रिंट दिया है, जिससे ये काम तेजी के साथ कर सके। इन कंपनियों से 400 Vande Bharat Train सेट खरीदे जाएंगे। कहाँ होंगे कोच तैयार? रेलवे से जिन Vande Bharat Train का सेट बनाने का कॉन्ट्रैक्ट अवार्ड होगा, उसे चेन्नई स्थित इंटीग्रल कोच फैक्ट्री, लातूर स्थित Marathwada Rail Coach Factory सहित रेलवे के कई प्रोडक्शन यूनिट में बनाया जाएगा। इससे पहले भारतीय रेलवे ने अपने प्रोडक्शन यूनिट, कारखानों और डिपो को प्राइवेट सेक्टर के लिए खोलने का फैसला किया है। इन कारखानों में प्रोडक्शन लाइन बनाने के लिए प्राइवेट मैन्युफैक्चरर्स को कुछ स्ट्रक्चर बनाना होगा। बताया जा रहा है कि सरकार कुछ और सहूलियत दे सकती है। पहले साल बनेगी 18 स्लीपर वंदे भारत। दोस्तों, वंदे भारत के टेंडर के अनुसार पहले साल 18 sleeper Vande Bharat train set बनाया जाएगा। दूसरे साल में 24 स्लीपर ट्रेन सेट, जबकि तीसरे साल 30 ट्रेन सेट की मैन्युफैक्चरिंग और सप्लाई होगी। इसी तरह हर साल वंदे भारत के स्लीपर वेरिएंट के कम से कम 30 ट्रेन सेट बनेंगे। आपको बता दें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अगले साल 15 अगस्त तक भारतीय रेलवे को पिचहत्तर Vande Bharat Train चलाने का टारगेट दे रखा है। अभी तक इसमें से महज चार ट्रेन ही ट्रैक पर दौड़ रही है। दोस्तों, आपका Vande Bharat Train के बारे में क्या कहना है, हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर ज़रूर बताएं और बाकी अपडेट्स के लिए देखते रहिए Janta Ki Awaz.
Janta Ki Awaz यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन जरूर दबाएं।